Friends, welcome to my channel MB Vasudev. आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है खेलों का महत्व। आज हम पढ़ेंगे खेलों के महत्व के बारे में। प्रत्येक बालक के लिए खेलों का बहुत बड़ा महत्व है। खेल के बिना बच्चों का जीवन अधूरा है। माता पिता भी बच्चों को खुश करने के लिए उनकी अवस्था अनुसार उनके लिए खिलौने लाते हैं, क्योंकि खेलों का बड़ा महत्व है। पढ़ाई और खेल का गहरा संबंध है। खेल के बिना पढ़ाई अधूरी है और पढ़ाई के बिना खेल अधूरा है। इसलिए एक बालक के लिए खेल व पढ़ाई दोनों जरूरी है। विद्यालयों में भी पढ़ाई के साथ साथ बच्चों को खेलों का अभ्यास कराया जाता है। बच्चों के मनोरंजन के लिए बचपन से ही उन्हें खिलौने दिए जाते हैं। जब बच्चा पढ़ाई से उबने लगता है, उस समय खेल खेलने में उनका मन बहलाव हो जाता है। मनोरंजन करने के बाद वह मन लगाकर पढ़ता है। खेल खेलने से शरीर के अंग संचलित होते हैं और उनमें खून का खून तेजी से दौड़ने लगता है। खेलने से बच्चों को अधिक भूख लगती है, उनको भोजन शीघ्र पचने लगता है, जिससे उनको स्वास्थ्य लाभ होता है। खेलने से बालक का शरीर सुडौल व सुंदर बन जाता है, उसके शरीर का आकार अच्छा बनने लगता है। जितने भी बालक आपस में खेलते हैं वे जल्दी ही एक दूसरे के दोस्त बन जाते हैं। खेल के द्वारा हमारी पहचान बढ़ती है। एक विद्यालय के छात्र दूसरे विद्यालय के छात्रों के साथ खेलते हैं, उनका आपस में प्रेम बढ़ता है। खेल हारने या जीतने पर भी प्रेम घटता नहीं बल्कि बढ़ता है। खेल खेल की भावना से खेलना चाहिए, इसमें हार या जीत के बारे में नहीं सोचना चाहिए। अच्छा खेलने से खिलाड़ी को जीत अवश्य मिलती है। I hope आप लोग को ये ऐसे निबंध पसंद आया हो। पसंद आया तो इसको लाइक करें, शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरह की वीडियो लाइक ऐसे, लेटर, निबंध, पत्र, पैराग्राफ, इस तरह की वीडियो आपको आगे और मिलती रहे। Thank you, thanks for watching.